Hii students, good morning. आज हम लोग Exercise 4A Quadratic Equations के Question नंबर 40 से लेकर Question नंबर 54 तक को सॉल्व करेंगे। तो चलिए देखते हैं पहले Question नंबर 40 को। तो देखिए ये हमारा एक Quadratic इक्वेशन है और हमें इसे फैक्टराइजेशन मेथड से सॉल्व करना है। लेकिन देखिए यहाँ पे स्टूडेंट्स को थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है। क्यों होता है? क्योंकि देखिए अभी तक हम लोग जो Quadratic इक्वेशन सॉल्व कर रहे थे इस एक्सरसाइज के, अगर Question नंबर 39 को छोड़ दें तो वहाँ पे हमें जो कांस्टेंट टर्म था ना उसका एग्जैक्ट वैल्यू पता था। लेकिन देखिए यहाँ पे कांस्टेंट टर्म हमारा क्या है, minus of A square minus B square. अब यहाँ पे देखिए कई स्टूडेंट्स को ये कंफ्यूजन होता है कि सर ये कांस्टेंट टर्म है या वेरिएबल टर्म है। तो देखिए ये जो Quadratic इक्वेशन है ये इनवेरिएबल एक्स है। तो यहाँ पे एक्स को छोड़ के आपको जो भी लिटरल फैक्टर दिखेंगे like A B C Z है ना, तो ये सभी क्या होंगे, कांस्टेंट होंगे। या फिर इसे आप ऐसे भी समझ सकते हैं, देखिए हमारा गिवन Quadratic इक्वेशन है four x square plus four b x minus of A square minus B square equals zero. देखिए जब तक एक एक बात को आप सीख नहीं लेंगे ना फिर मैथ्स बनाने में मजा नहीं आता है ना। अब देखिए ये हमारा गिवन Quadratic इक्वेशन है, इसे आप कंपेयर कीजिए Quadratic इक्वेशन के स्टैंडर्ड फॉर्म से, सब क्लियर हो जाएगा। अभी एक्स स्क्वायर जो कि होता है A x square plus b x plus c equals zero. अब देखिए अगर आप इस गिवन Quadratic इक्वेशन को कंपेयर करते हैं Quadratic इक्वेशन के स्टैंडर्ड फॉर्म से, तो यहाँ पे आपको कांस्टेंट टर्म का वैल्यू मिल जाएगा c equals minus of A square minus B square. यानी कि हम क्लियरली कह सकते हैं कि यहाँ पे जो हमारा टर्म है minus of A square minus B square, ये एक कांस्टेंट टर्म है, है ना। चलिए अब देखते हैं कि आगे इसे सॉल्व कैसे करेंगे। तो देखिए यहाँ पे जो हमारा कांस्टेंट टर्म है A square minus B square, इसे हम लोग स्प्लिट कर सकते हैं A plus B into A minus B में। तो इसे आगे सॉल्व करते हैं। तो लिख सकते हैं four x square plus four b x, minus sign है रहने दीजिए, and A square minus B square को हम लोग लिख सकते हैं A plus B into A minus B equals zero. अब देखिए इसके बाद जो स्टेप यहाँ पे हम लिखेंगे है ना, वो सबसे क्रूशियल स्टेप होगा इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने में। अगर आप इस स्टेप को समझ लेते हैं, जो कि आपको समझ में आएगा, गारंटी देते हैं कि समझ में आएगा, तो इसके बाद इस टाइप के क्वेश्चन को आपको सॉल्व करने में कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। इसलिए मैं आपको ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप किसी एक क्वेश्चन को ध्यान से देखिए इस पैटर्न का, है ना, तो आपको सारा बात समझ में आ जाएगा। अब ध्यान से समझते जाइएगा कि मैं यहाँ पे क्या बोलने का कोशिश कर रहा हूँ और क्या समझाना चाह रहा हूँ आपको। देखिए यहाँ पे जो हमारा कांस्टेंट टर्म है ये क्या है, A plus B into A minus B.
अब हमें इस टर्म के हेल्प से जो मिडिल टर्म है यहाँ पे, जो कि क्या है, फोर बी एक्स, तो मिडिल टर्म में जो एक्स का कोफिशिएंट है देखिए क्या है, फोर बी, तो हमें बी वाले टर्म को जनरेट करना है। कहाँ से, तो इस कांस्टेंट टर्म के हेल्प से। कैसे जनरेट करेंगे, तो या तो इस कांस्टेंट टर्म को हम लोग क्या करेंगे, ऐड करेंगे, या तो सब्ट्रैक्ट करेंगे, है ना। हमें सिर्फ बी वाला टर्म लाना है, जरूरी नहीं है कि यहाँ पे फोर बी आए, लेकिन जो टर्म आए वो बी में हो, है ना। इसे हम लोग समझते हैं, है ना, इसे सॉल्व करने का कोशिश करते हैं तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। देखिए यहाँ पे हमारा कांस्टेंट टर्म क्या है, A plus B and A minus B. अब देखिए ये नेगेटिव साइन आप अभी अवॉइड कर दीजिए, है ना, इसे रहने दीजिए यहीं पे। अब आप सोचिए कि इसको ऐड करेंगे या सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें बी वाला टर्म मिलेगा। तो देखिए अगर इस दोनों टर्म को हम लोग ऐड कर देते हैं, है ना, तो देखिए A plus A two A मिल जाएगा, एंड यहाँ पे है प्लस बी एंड यहाँ से आएगा माइनस बी, तो ये तो कट जाएगा एंड हमें मिल जाएगा टू ए। और देखिए हमें लाना क्या था, हमें लाना था बी वाला टर्म, लेकिन यहाँ पे मिला हमें क्या, ए वाला, तो ये हम नहीं कर सकते हैं। तो अब क्या करेंगे, इस दोनों को सब्ट्रैक्ट करके देख लेते हैं, है ना, किसी एक ऑपरेशन तो से तो आएगा, निश्चित आएगा, है ना। तो देखिए अगर हम ए प्लस बी माइनस कर देते हैं ए माइनस बी, तो हमें क्या मिलेगा, तो देखिए ए प्लस बी इसे लिख सकते हैं minus A and minus into minus B, तो हो जाएगा ये प्लस बी। अब देखिए A and minus A cancel out हो जाएगा एंड बी प्लस बी जो कि हमें टू बी मिल जाएगा, और हमें यही चाहिए था बी वाला टर्म। देखिए यहाँ पे फोर बी है एंड यहाँ पे हमें टू बी मिला, तो इससे कोई इशू नहीं है, है ना, इससे कोई इशू नहीं है, बस हमें बी वाला टर्म जनरेट करना था। अब देखते हैं कि आगे इसे कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए इसे आगे लिख सकते हैं हम लोग four x square plus four B को देखिए हम लोग क्या लिख सकते हैं, टू इंटू टू बी और यहाँ पे इंटू एक्स, एंड ये इसे ऐसे रहने दीजिए A plus B into A minus B equals zero. अब देखिए इसे आगे सॉल्व करते हैं, four x square plus two into, देखिए टू बी के प्लेस पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, A plus B minus of A minus B, क्योंकि इसी के हेल्प से तो हमने टू बी लाया है। इसे सॉल्व करेंगे तो क्या मिला हमें टू बी, तो टू बी के प्लेस पे हम लोग लिख सकते हैं ना इसे A plus B minus of A minus B, तो यहाँ पे लिखते हैं हम A plus B minus of A minus B, और इंटू में देखिए यहाँ पे एक्स है एंड यहाँ पे है minus of A plus B into A minus B equals zero, है ना। अब देखिए इसे आगे हम लोग सॉल्व करते हैं फोर एक्स स्क्वायर प्लस, देखिए टू से अगर आप ए प्लस बी को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा two into A plus B, but देखिए यहाँ पे इसमें एक्स भी मल्टीप्लाई होगा तो इसमें एक्स से मल्टीप्लाई कर देते हैं एंड अगेन हम लोग टू से मल्टीप्लाई करेंगे minus of A minus B को, तो यहाँ पे हमें मिलेगा minus of two A minus B and into इसमें भी रहेगा हमारा एक्स, एंड यहाँ पे जो टर्म है हमारा minus of A plus B into a minus b equals zero. थोड़ा सा स्पेस कम पड़ रहा है, मैनेज कर लीजिएगा। अब देखिए four x square plus two into a plus b into x में क्या कॉमन है, तो टू एक्स कॉमन है, टू एक्स हम लोग कॉमन कर लेते हैं, तो यहाँ पे क्या बच जाएगा टू एक्स। देखिए यहाँ से टू इंटू एक्स अगर हम कॉमन कर लेते हैं तो यहाँ पे हमें मिल जाएगा ए प्लस बी। एंड देखिए minus of two a minus b into x and minus of a plus b into a minus b में क्या कॉमन है, तो इसमें ए माइनस बी कॉमन है, हम यहाँ पे कॉमन कर लेते हैं minus of a minus b. आप अगर प्लस ए माइनस बी यहाँ पे कॉमन करेंगे तो देखिए ब्रैकेट के अंदर आपको माइनस टू एक्स मिल जाता है, लेकिन यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर हमारा क्या है टू एक्स है, है ना। तो ब्रैकेट के अंदर हमें यहाँ पे सेम टर्म मिलना चाहिए, इसलिए हमने यहाँ पे minus of a minus b को कॉमन कर लिया। तो यहाँ पे बच जाएगा टू एक्स एंड देखिए यहाँ पे क्या बच जाएगा, यहाँ पे माइनस है एंड हमने माइनस को कॉमन कर लिया, तो यहाँ पे बच जाएगा plus of a plus b equals zero. अब देखिए जो कॉमन टर्म है उसे लिख लेते हैं हम लोग, two x plus a plus b, है ना। तो ब्रैकेट के अंदर हमें क्या मिल जाएगा, two x minus of a minus b equals zero. अब इस दोनों टर्म को हम लोग इक्वेट करेंगे जीरो से ताकि हमें एक्स का वैल्यू मिल जाए। तो चलिए इक्वेट करते हैं, two x plus a plus b equals zero, और लिख सकते हैं हम लोग यहाँ से two x minus of a minus b equals zero. अब देखिए यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं two x equals a plus b को अगर जीरो के इधर लाएंगे तो लिख सकते हैं minus of a plus b, और यहाँ से लिख सकते हैं two x equals a minus b, क्योंकि minus of a minus b को जीरो के इधर लाएंगे तो ये plus of a minus b हो जाएगा। और यहाँ से देखिए हमें एक्स इक्वल्स मिल जाएगा minus of a plus b by two, और यहाँ से हमें मिल जाएगा x equals a minus b by two. तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर 40 सॉल्व हो गया। चलिए अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 41 को। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 41 है हमारा four x square minus four a square x plus a to the power four minus b to the power four equals zero. अब सिमिलर मैनर में हम लोग इसे भी सॉल्व करेंगे जैसे क्वेश्चन नंबर 40 को हमने सॉल्व किया है, है ना।
तो देखिए हम लोग सबसे पहले पहला काम क्या करेंगे, तो इसे लिखेंगे आगे four x square minus four a square x. अब देखिए यहाँ पे e to the power four है, तो इसे हम लोग लिख सकते हैं ए स्क्वायर का स्क्वायर माइनस, इसे लिख सकते हैं बी स्क्वायर का स्क्वायर, है ना, इक्वल्स जीरो। अब देखिए इसे फर्दर सॉल्व करते हैं तो लिख सकते हैं four x square minus four a square x plus, देखिए ये, ये वाला जो टर्म है हमारा a square minus b square के फॉर्मूले पे ब्रेक हो जाएगा, तो इसे हम लोग लिख सकते हैं a square plus b square into a square minus b square equals zero. And देखिए अब हमें क्या करना है, तो इस कांस्टेंट टर्म के हेल्प से हमें यहाँ पे जनरेट करना है यहाँ पे ए स्क्वायर वाला टर्म को, है ना। तो कैसे जनरेट करेंगे चलिए देखते हैं। तो मैं यहाँ पे रफ कर रहा हूँ। देखिए हमारे पास टर्म क्या है, a square plus b square and a square minus b square, है ना। अब इसे ऐड करें या सब्ट्रैक्ट करें, तो चलिए पहले ऐड करके देख लेते हैं हम लोग। नहीं आएगा ऐड करके तो सब्ट्रैक्ट करेंगे, है ना। तो इसे लिख सकते हैं हम लोग a square plus b square plus a square and plus into minus b square, जो कि हो जाएगा माइनस बी स्क्वायर। तो देखिए यहाँ पे b square and minus b square cancel हो जाएगा and a square plus a square हमें क्या मिल जाएगा, टू ए स्क्वायर। एंड देखिए हमें ए स्क्वायर वाला टर्म चाहिए था, हमें मिल चुका है, है ना। इसे फर्दर सॉल्व करते हैं तो लिख सकते हैं फोर एक्स स्क्वायर एंड देखिए यहाँ पे इसे लिख सकते हैं minus two into two a square, क्योंकि minus two into two a square करेंगे तो माइनस फोर ए स्क्वायर मिल जाएगा इंटू ये एक्स प्लस यहाँ पे जो टर्म है इसे भी रहने दीजिए, a square plus b square two a square minus b square equals zero. Four x square minus two into, देखिए टू ए स्क्वायर के प्लेस पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, तो a square plus b square plus लिख सकते हैं a square minus b square, क्योंकि इसी को सॉल्व करके हमने लाया था टू ए स्क्वायर इंटू यहाँ पे है एक्स प्लस यहाँ पे है देखिए a square plus b square into a square minus b square equals zero. अब इसे आगे हम लोग सॉल्व करते हैं तो देखिए इसे लिख सकते हैं four x square minus two से जब a square plus b square को मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा two into a square plus b square. And देखिए यहाँ पे एक्स भी मल्टीप्लाइड है तो इसमें एक्स हम लोग मल्टीप्लाई कर दिए। देखिए माइनस टू से अगर हम लोग a square minus b square को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा minus two into a square minus b square and इसमें एक्स मल्टीप्लाइड है तो एक्स हमने मल्टीप्लाई कर दिया। प्लस यहाँ पे हमारा टर्म बचा हुआ है अभी a square plus b square into a square minus b square equals zero. अब देखिए four x square minus two into a square plus b square into x में क्या कॉमन है, तो टू एक्स कॉमन है, टू एक्स हमने कॉमन कर लिया तो यहाँ पे हमें क्या मिल जाएगा टू एक्स माइनस, यहाँ से देखिए टू एक्स अगर कॉमन कर लिया तो हमें यहाँ पे मिल जाएगा a square plus b square. And देखिए इस दोनों टर्म से हम लोग कॉमन कर लेते हैं minus a square minus b square को, तो हमें यहाँ पे मिल जाएगा two x minus of a square plus b square equals zero. अब देखिए दोनों में कॉमन टर्म क्या है, ये वाला, तो इसे हम लोग कॉमन कर लेते हैं two x minus of a square plus b square, तो ब्रैकेट के अंदर हमें क्या मिल जाएगा two x minus of a square minus b square equals zero. अब दोनों टर्म को हम लोग जीरो से इक्वेट कर देंगे ताकि हमें एक्स की वैल्यूज मिल जाएं। तो यहाँ से लिख सकते हैं two x minus of a square plus b square equals zero, और यहाँ से लिख सकते हैं two x minus of a square minus b square equals zero. अब देखिए यहाँ से हम लोग आगे लिख सकते हैं टू एक्स इक्वल्स, इसे जीरो के इधर लाएंगे तो ये क्या हो जाएगा a square plus b square, और यहाँ से लिख सकते हैं टू एक्स इक्वल्स जीरो के इधर लाएंगे तो ये पॉजिटिव हो जाएगा a square minus of b square, और यहाँ से एक्स इक्वल्स हमें क्या मिल जाएगा a square plus b square by two, और यहाँ से हमें एक्स का वैल्यू मिल जाएगा a square minus b square by two. तो चलिए अब हम लोग देखते हैं Question 42 को। तो देखिए इस क्वेश्चन में जो हमारा कांस्टेंट टर्म है minus of a square plus a minus six, ये एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। तो मिडिल टर्म फैक्टराइजेशन के हेल्प से हम लोग इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के फैक्टर्स फाइंड कर लेंगे और उसके बाद फिर सिमिलर मैनर में जैसे हमने 40 एंड 41 क्वेश्चन को सॉल्व किया उसी तरह ये सॉल्व हो जाएगा, है ना। तो चलिए पहले इसके फैक्टर्स को हम लोग चाहें तो आप यहाँ भी फाइंड कर सकते हैं या फिर रफ में फाइंड करके यहाँ पे डायरेक्ट लिख सकते हैं। तो रफ में फाइंड कर लेते हैं हम लोग इसे। देखिए यहाँ पे जो टर्म है हमारा ये क्या है, a square plus a minus six.
अब देखिए यहाँ पे हमें जो फैक्टर्स फाइंड करने हैं ना, वो कैसे फाइंड होगा, तो यहाँ पे हम लोग मिडिल टर्म फैक्टराइजेशन कर लेंगे, है ना, तो यहाँ से हमें फैक्टर्स मिल जाएंगे। यहाँ पे ए को हमें ब्रेक करके कितना लाना है, माइनस सिक्स ए स्क्वायर, है ना, तो इसे हम लोग कैसे लाते हैं, तो देखिए यहाँ पे ए स्क्वायर लिखा हमने, प्लस ए को हम लोग क्या लिख सकते हैं, three A minus two A and ये माइनस सिक्स। अब देखिए यहाँ पे A square and three A में क्या कॉमन है, ए हमने कॉमन कर लिया, यहाँ पे बच जाएगा A plus three and minus two A and minus six में क्या कॉमन है, तो माइनस टू कॉमन कर लीजिए, तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा ए प्लस थ्री। तो देखिए यहाँ पे कॉमन क्या है दोनों टर्म में, ए प्लस थ्री एंड यहाँ पे बच जाएगा हमारे पास ए माइनस टू। तो देखिए इसके फैक्टर्स हमें मिल चुके हैं, तो इसे आगे सॉल्व करते हैं। X square plus five x minus sign रहने दीजिए, एंड देखिए A square plus A minus six के क्या क्या फैक्टर्स हमें मिले, तो A plus three and A minus two equals लिख देते हैं जीरो। अब तो आपको पता है कि क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है। हमें यहाँ पे क्या करना है, तो इस कांस्टेंट टर्म के हेल्प से यहाँ पे जो मिडिल टर्म है हमारा फाइव एक्स, इसमें एक्स का जो कोफिशिएंट है फाइव, यानी कि हमें इस दोनों टर्म को सॉल्व करके फाइव लाना है, है ना, फाइव जनरेट करना है। तो कैसे करते हैं चलिए देख लेते हैं। तो देखिए ए प्लस थ्री एंड यहाँ पे हमारे पास ए माइनस टू, यहाँ पे माइनस साइन रहने दीजिए, इससे कोई दिक्कत नहीं है। अब आप सोचिए कि इसको ऐड करें या सब्ट्रैक्ट करें तो हमें यहाँ पे फाइव मिल जाए। तो पहले ऐड करके हम लोग देख लेते हैं। तो अगर इसे हम लोग सॉल्व करते हैं, ए प्लस थ्री प्लस ये हो जाएगा ए माइनस टू, तो ए प्लस ए कितना हो जाएगा two A and three minus two minus one, तो इससे तो हमारा बात नहीं बना। तो फिर आगे क्या कर सकते हैं हम लोग, तो अब इस दोनों टर्म को हम लोग सब्ट्रैक्ट करके देख लेते हैं। ए प्लस थ्री माइनस कर देते हैं ए माइनस टू। अब देखिए A plus three minus of A and minus into minus two जो कि हो जाएगा plus two, A and A cancel out हो जाएगा एंड थ्री प्लस टू जो कि हमें मिल जाएगा फाइव, यानी कि हमें जो चाहिए था वो मिल गया। अब इसे आगे सॉल्व करते हैं। एक्स स्क्वायर प्लस, देखिए फाइव के प्लेस पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, तो A plus three minus of A minus two, क्यों, क्योंकि इसी टर्म को हम लोग सॉल्व करके फाइव लाए हुए हैं, तो इसको रिप्लेस कर सकते हैं इससे। तो फाइव के प्लेस पे लिख देते हैं A plus three minus of A minus two, and देखिए यहाँ पे एक्स मल्टीप्लाई में होगा एंड माइनस यहाँ पे जो टर्म बचा हुआ है उसे लिखिए A plus three into A minus two equals zero, है ना। अब इसे फर्दर हम लोग सॉल्व करते हैं, तो यहाँ पे हमें मिलेगा एक्स स्क्वायर, देखिए ए प्लस थ्री को अगर एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिल जाएगा प्लस A plus three into x and ये टर्म भी एक्स से मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पे हमें मिल जाएगा minus of a minus two into x and इधर देखिए हमारा टर्म क्या है, minus of a plus three into a minus two equals zero. अब देखिए इस दोनों टर्म में क्या कॉमन है, तो x common है, x हम लोग कॉमन कर लेते हैं, तो यहाँ पे बच जाएगा x plus यहाँ पे बच जाएगा a plus three and यहाँ इस टर्म में और इस टर्म में क्या कॉमन है, तो minus of a minus two common कर लेते हैं, तो हमें मिल जाएगा यहाँ पे x minus sorry plus of a plus three equals zero. क्योंकि देखिए minus a minus two into अगर आप करेंगे प्लस ए प्लस थ्री तो अगेन आपको ये वाला कॉन्स्टेंट टर्म मिल जाएगा, है ना। अब चलिए यहाँ पे हमारा कॉमन टर्म क्या है, तो देखिए x plus a plus three ये हमने कॉमन कर लिया, तो ब्रैकेट के अंदर हमारा क्या बच जाएगा, x minus of a minus two equals zero. अब इस दोनों टर्म को हम लोग जीरो से इक्वेट कर देंगे ताकि x का वैल्यू मिल जाए, तो लिख सकते हैं x plus of a plus three equals zero और यहाँ से लिख सकते हैं x minus of a minus two equals zero. तो देखिए यहाँ से हमें मिल जाएगा x का value x equals minus of a plus three, क्योंकि a plus three को अगर जीरो के इधर लाएंगे तो ये माइनस में हो जाएगा, और यहाँ से हमें मिल जाएगा x equals a minus two, है ना। तो ये हमारे आंसर्स आ चुके हैं Question 42। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं Question 43 को। तो देखिए हमारा Question 43 है x square minus of two a x minus of four b square minus a square equals zero. इसे सॉल्व करते हैं हम लोग। तो देखिए इसे लिख सकते हैं x square minus two a x minus यहाँ पे रहने दीजिए, एंड देखिए यहाँ पे फोर बी को, बी स्क्वायर को हम लोग लिख सकते हैं टू बी का स्क्वायर एंड माइनस ये ए स्क्वायर इक्वल्स जीरो। अब देखिए यहाँ पे जो टू बी स्क्वायर है माइनस ऑफ ए स्क्वायर है, ये हमारा फॉर्मूले पे ब्रेक हो जाएगा a plus b into a minus b में, है ना। तो चलिए इसे आगे सॉल्व करें हम लोग। तो देखिए यहाँ से हम लोग आगे लिख सकते हैं x square minus two a x minus a plus b यहाँ पे हो जाएगा two b plus a into a minus b हो जाएगा two b minus a equals zero.
अब देखिए हमें क्या करना है, तो अब हमें इन दोनों टर्म्स के हेल्प से, यहाँ पे जो है two b plus a into two b minus a, इसके हेल्प से जो मिडिल टर्म का कॉफिशिएंट है यहाँ पे हमारा माइनस टू ए, इसे जनरेट करना है, यानी कि ए वाला टर्म जनरेट करना है, है ना। तो चलिए देखते हैं कि इसे हम लोग कैसे जनरेट कर सकते हैं। तो रफ में इसके लिए हम लोग काम करेंगे। हमारे पास टर्म क्या है यहाँ पे, two b plus a and two b minus a. अब देखिए अगर इन दोनों टर्म को हम लोग सब्ट्रैक्ट करते हैं, क्योंकि या तो सब्ट्रैक्ट करके हमें लाना है या तो ऐड करके, है ना, तो सब्ट्रैक्ट करके देख लेते हैं। तो देखिए सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या मिलेगा हमें, two b plus a minus of two b plus a. तो देखिए two b and two b cancel out हो गया, हमें मिल गया टू ए। अब देखिए यहाँ पे हमें टू ए मिला एंड यहाँ पे एक्स का कोएफिशिएंट है माइनस ऑफ टू ए, तो इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है हमें, है ना, इस चीज़ से कोई प्रॉब्लम नहीं है, माइनस साइन को आगे रख देंगे हम, है ना। तो चलिए अब इसे हम लोग सॉल्व करते हैं। एक्स स्क्वायर माइनस लिख दिया यहाँ पे हमने, माइनस साइन था। अब देखिए टू ए के प्लेस पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, तो टू ए के प्लेस पे हम लोग लिख सकते हैं two b plus a minus of two b minus a, क्योंकि इसी टर्म को हम लोग सॉल्व करके टू ए लाए हैं, और इंटू यहाँ पे एक्स माइनस ऑफ यहाँ पे क्या बचा हुआ है, two b plus a into two b minus a equals zero. अब इसे आगे सॉल्व करेंगे, एक्स स्क्वायर, अब देखिए minus two b plus a into यहाँ पे एक्स होना है, तो ये हो जाएगा minus of two b plus a into x and minus into minus ये हो जाएगा plus two b minus a into x, है ना। एंड यहाँ पे हमारे टर्म बचा हुआ है minus of two b plus a into two b minus a equals zero. अब देखिए इस दोनों टर्म में क्या कॉमन आउट कर सकते हैं हम लोग, तो x को कॉमन कर सकते हैं, x common कर लेते हैं हम लोग, तो यहाँ पे बच जाएगा x minus of two b plus a. And देखिए इस दोनों टर्म में क्या कॉमन होगा, तो इस दोनों टर्म से हम लोग कॉमन कर लेते हैं टू बी माइनस ए को। तो देखिए यहाँ पे क्या बच जाएगा हमारे पास, x two b minus a यहाँ से कॉमन करेंगे तो क्या बचेगा x, and यहाँ पे क्या बच जाएगा, ध्यान से देखिए, तो यहाँ पे हमारे पास बच जाएगा minus of two b plus a equals zero. अब इसे हम लोग सॉल्व करेंगे, तो देखिए कॉमन टर्म हमारा क्या है यहाँ पे, तो x minus of two b plus a, ये हमारा कॉमन टर्म हो गया, तो यहाँ पे बच जाएगा हमारे पास x plus two b minus a equals zero. अब दोनों टर्म को हम लोग जीरो से इक्वेट कर देंगे ताकि एक्स के वैल्यूज़ मिल जाए हमें। तो लिख सकते हैं x minus of two b plus a equals zero, और यहाँ से लिख सकते हैं हम लोग x plus of two b minus a equals zero. अब देखिए यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं x equals two b plus a, और यहाँ से लिख सकते हैं x equals minus of two b minus a, है ना। तो देखिए इसे हम लोग लिख सकते हैं अरेंज करके x equals a plus two b, और यहाँ से लिख सकते हैं एक्स इक्वल्स, देखिए अगर माइनस साइन आप टू बी में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा minus two b, and minus sign अगर आप माइनस ए में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा ए। तो इसे हम लोग लिख सकते हैं a minus of two b, और ये हमारा Question number 43 सॉल्व हो गया। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं Question number 44 को। तो देखिए इस क्वेश्चन में जो हमारा कांस्टेंट टर्म है b square minus b minus twenty, ये एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। तो सबसे पहले हम लोग मिडिल टर्म फैक्टराइजेशन की हेल्प से इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के फैक्टर्स फाइंड कर लेंगे, और फिर सिमिलर मैनर में जैसे हम लोग प्रीवियस क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे थे वैसे ये भी सॉल्व हो जाएगा। तो इसे रफ में पहले हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमारा कांस्टेंट टर्म है b square minus b minus twenty. अब देखिए यहाँ पे मिडिल टर्म यानी कि माइनस बी को ब्रेक करके हमें लाना है product of first and last term यानी कि माइनस ट्वेंटी बी स्क्वायर। तो ये तो आपको आता है, तो फिर भी हम लोग इसे सॉल्व करेंगे। अब देखिए यहाँ पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, b square and minus b को क्या लिख सकते हैं, minus five b plus four b, क्योंकि देखिए अगर minus five b plus four b equals हमें माइनस बी मिलेगा, एंड अगर आप minus five b into four b करेंगे तो आपको माइनस ट्वेंटी बी स्क्वायर मिल जाएगा, एंड माइनस यहाँ पे ट्वेंटी। अब देखिए b square minus five b में क्या कॉमन है, तो बी हमने कॉमन कर लिया, यहाँ पे बच जाएगा b minus five, and four b minus twenty में क्या कॉमन है, तो हमने यहाँ पे कॉमन कर लिया फोर को, तो यहाँ पे बच जाएगा बी माइनस फाइव। तो हमें यहाँ पे फैक्टर्स क्या क्या मिल जाएंगे, एक तो बी माइनस फाइव एंड दूसरा बी प्लस फोर। अब देखिए इस कांस्टेंट टर्म के प्लेस पे हम लोग लिख देंगे b minus five into b plus four. चलिए इसे सॉल्व करते हैं आगे। तो लिख सकते हैं x square minus of two b minus one into x plus इस पूरे टर्म के प्लेस पे हम लोग यहाँ पे रिप्लेस कर देंगे b minus five into b plus four equals zero. अब देखिए अगला हमारा स्टेप क्या है, तो हम लोग इस कांस्टेंट टर्म के हेल्प से यहाँ पे जो मिडिल टर्म हमा-, हमारा है इसमें से x का जो कोएफिशिएंट है टू बी माइनस वन ये जनरेट करना, यानी कि इस दोनों टर्म के हेल्प से हम लोग लाएंगे टू बी माइनस वन। कैसे आएगा, ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पे। तो चलिए देखते हैं सॉल्व करके इसे। तो देखिए हमारे पास, अ, जो टर्म्स हैं वो क्या है, b minus five and b plus four, है ना। अब इसे ऐड करके पहले हम लोग देख लेते हैं, तो इसे ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा, b minus five plus b plus four. अब देखिए b plus B तो हमें मिल जाएगा two b and minus five plus four कितना मिल जाएगा, माइनस वन। तो टू बी माइनस वन हमें मिल चुका है, यहाँ पे देखिए एक्स का कॉफिशियंट है, है ना। तो अब इस प्लेस पे हम लोग क्या लिखेंगे, तो इस प्लेस पे हम लोग लिख सकते हैं b minus five plus b plus four. तो इसे सॉल्व करते हैं आगे, एक्स स्क्वायर माइनस रहने दिया हमने। अब टू बी माइनस वन के प्लेस पे हम लोग लिखेंगे b minus five plus b plus four into में देखिए यहाँ पे एक्स है प्लस ये term b minus five into b plus four equals zero. अब इसे फर्दर सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे मिल जाएगा x square minus b minus five में ये मल्टीप्लाई होगा तो हमें मिलेगा minus of b minus five into x and देखिए माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे इस टर्म को तो यहाँ पे हमें मिलेगा again minus of b plus four and x multiply होगा तो यहाँ पे एक्स हमने लिख दिया plus b minus five into b plus four equals zero. अब देखिए इस टर्म और इस टर्म में क्या कॉमन है, तो एक्स कॉमन है, हमने कॉमन कर लिया तो यहाँ पे बच जाएगा x minus of b minus five. And देखिए यहाँ पे इस टर्म और इस टर्म में क्या कॉमन है, तो यहाँ पे हम लोग कॉमन कर लेते हैं minus of b plus four को, तो हमें मिल जाएगा यहाँ से एक्स एंड यहाँ पे मिल जाएगा minus of b minus five equals zero. अब देखिए यहाँ पे कॉमन टर्म हमारा क्या है, x minus of b minus five है ना, तो इसे हमने लिख लिया, ये कॉमन कर लिया, तो यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर हमें क्या मिल जाएगा, x minus of b plus four equals zero. दोनों टर्म को इक्वेट करेंगे जीरो से, x minus of b minus five equals zero और यहाँ से लिख सकते हैं x minus of b plus four equals zero. देखिए यहाँ से हमें x का वैल्यू क्या मिल जाएगा, तो यहाँ से हमें x equals मिल जाएगा b minus five और यहाँ से हमें x equals मिल जाएगा b plus four. तो ये हमारा question number twenty, sorry question number forty four solve हो गया। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं Question number 45 को। तो देखिए इस क्वेश्चन में भी जो हमारा कांस्टेंट टर्म है ये एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है, तो मिडिल टर्म फैक्टराइजेशन के हेल्प से हम लोग इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के पहले फैक्टर्स फाइंड कर लेंगे।
तो देखिए यहाँ पे हमारा कांस्टेंट टर्म क्या है, a square plus two a minus eight. अब देखिए यहाँ पे जो मिडिल टर्म है हमारा ये है टू ए, हमें इस मिडिल टर्म को ब्रेक करके लाना है product of first and last term, यानी कि माइनस एट ए स्क्वायर। तो कैसे ब्रेक कर सकते हैं, तो लिख सकते हैं इसे a square plus two a को क्या लिख सकते हैं हम लोग, four a minus of two a, क्योंकि four a minus two a हमें टू ए दे देगा एंड फोर ए इंटू अगर माइनस टू ए करेंगे तो हमें product of first and last term मिल जाएगा माइनस एट। अब देखिए a square and four a में क्या कॉमन है, ए हमने कॉमन कर लिया, तो यहाँ पे बच जाएगा a plus four and minus two a minus eight में क्या कॉमन करें तो माइनस टू, तो यहाँ पे बच जाएगा ए प्लस फोर। तो फैक्टर्स में क्या क्या मिल गए, a plus four and a minus two. अब देखिए हम लोग इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के प्लेस पे लिख सकते हैं a plus four into a minus two. तो इसे आगे सॉल्व करते हैं, x square plus six x minus sign था, माइनस हमने दे दिया, एंड इसके प्लेस पे हम लोग लिख देंगे a plus four into a minus two equals zero. अब देखिए नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या है, तो यहाँ पे जो हमारा कांस्टेंट टर्म है इस कांस्टेंट टर्म के हेल्प से हमें यहाँ पे जो मिडिल टर्म का कॉफिशियंट है यानी कि एक्स का जो कॉफिशियंट है सिक्स, इसे जनरेट करना। तो इस दोनों टर्म की हेल्प से हम लोग कैसे जनरेट कर सकते हैं, तो या फिर ऐड करके या तो सब्ट्रैक्ट करके। तो देखते हैं पहले सब्ट्रैक्ट करके, a plus four minus of a minus two. देखिए इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे हमें मिलेगा a plus four minus of a plus two. तो a and a cancel out, four plus two क्या मिल गया हमें सिक्स, यानी कि सिक्स को हम लोग रिप्लेस कर सकते हैं a plus four minus of a minus two से, ताकि हमारे टर्म्स कॉमन आ सकें, है ना। तो यहाँ पे लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर प्लस सिक्स के प्लेस पे क्या लिखेंगे, a plus four minus of a minus two, and इसमें एक्स मल्टीप्लाइड है तो एक्स हमने मल्टीप्लाई कर दिया, एंड माइनस ऑफ यहाँ पे हमारा टर्म है a plus four into a minus two equals zero. अब इसे आगे सॉल्व करते हैं तो लिख सकते हैं x square plus a plus four में एक्स मल्टीप्लाई होगा तो हमें टर्म मिल जाएगा a plus four into x, and यहाँ पे देखिए यहाँ पे हमारा टर्म क्या है, minus of a minus two, इसमें एक्स मल्टीप्लाई होगा, यहाँ पे बच जाएगा minus of a plus four into a minus two equals zero. अब देखिए इस दोनों टर्म में क्या कॉमन है, तो एक्स कॉमन है, एक्स हमने कॉमन कर लिया, तो यहाँ पे हमें मिल जाएगा x plus of a plus four, है ना। एंड यहाँ पे देखिए यहाँ पे हमारा क्या टर्म कॉमन आएगा, तो minus of a minus two हमने कॉमन कर लिया, तो यहाँ पे हमें मिल जाएगा x plus of a plus four, है ना, इक्वल्स जीरो। अब देखिए यहाँ पे हमारा कॉमन टर्म क्या है, तो x plus of a plus four इसे हमने कॉमन कर लिया तो ब्रैकेट के अंदर हमें मिल जाएगा x minus of a minus two equals zero. अब इस दोनों टर्म को हम लोग जीरो से इक्वेट करेंगे ताकि हमें एक्स की वैल्यू मिल सके। X plus of a plus four equals zero और दूसरा टर्म हमारा है x minus of a minus two equals zero. तो देखिए यहाँ से हमें क्या मिलेगा, तो यहाँ से हमें मिल जाएगा x equals minus of a plus four और यहाँ से मिल जाएगा x equals a minus of two और यही हमारा क्वेश्चन नंबर 45 का आंसर है। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 46 को। तो देखिए ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, तो इसे हम लोग सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे लिख सकते हैं हम लोग a b x square plus b square में आप एक्स मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आपको मिल जाएगा b square x minus a c में अगर आप एक्स मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिल जाएगा minus of a c x and यहाँ पे है minus b c equals zero. अब देखिए इस दोनों टर्म में आप क्या कॉमन कर सकते हो, तो इस दोनों टर्म में आप कॉमन कर सकते हो बी एक्स को। तो अगर हम लोग ए बी एक्स स्क्वायर से बी एक्स को कॉमन कर लेंगे तो यहाँ पे बच जाएगा ए एक्स प्लस अगर बी स्क्वायर एक्स से हम लोग बी एक्स को कॉमन कर लेंगे तो यहाँ पे बच जाएगा बी माइनस इस दोनों टर्म से हम लोग क्या कॉमन कर लेते हैं, तो माइनस सी कॉमन कर लेते हैं, तो हमें यहाँ पे मिल जाएगा a x plus b equals zero. अब देखिए यहाँ पे हमारा कॉमन टर्म क्या है, तो यहाँ पे हमारा कॉमन टर्म है ए एक्स प्लस बी, हमने कॉमन कर लिया तो ब्रैकेट के अंदर हमें मिल जाएगा b x minus c equals ये जीरो। अब दोनों टर्म को हम लोग जीरो से इक्वेट करेंगे ताकि एक्स के वैल्यू फाइंड कर सकें। तो यहाँ से लिख सकते हैं a x plus b equals zero और यहाँ से लिख सकते हैं b x minus c equals zero. अब देखिए यहाँ से लिख सकते हैं a x equals minus b और यहाँ से लिख सकते हैं बी एक्स इक्वल्स सी। तो यहाँ से हमें मिल जाएगा x equals minus b by a और यहाँ से मिल जाएगा हमें x equals c by b. तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर 46 भी सॉल्व हो गया। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 47 को। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 47 में अगर हम लोग माइनस साइन कॉमन कर लें minus b square plus four a square से, तो देखिए हमें यहाँ पे मिल जाएगा b square minus four a square. और हमने यहाँ पे माइनस साइन क्यों कॉमन किया, तो इसे फॉर्मूला बेस्ड करने के लिए है ना, इसके फैक्टर्स लिखने के लिए। अब देखिए इसे आगे लिख सकते हैं minus b square minus four a square को क्या लिख सकते हैं हम लोग, तो टू ए का स्क्वायर। अब देखिए ये जो टर्म है हमारा, ये a plus b into a minus b के फॉर्मूले पे ब्रेक हो जाएगा, है ना। तो यहाँ से आगे हम लोग सॉल्व करते हैं x square minus four a x. अब देखिए इस दोनों टर्म से हम लोग माइनस साइन कॉमन कर लेते हैं, तो यहाँ पे मिल जाएगा b square minus four a square equals zero. अब इसे आगे सॉल्व करते हैं x square minus four a x, minus sign हमने रहने दिया। अब देखिए इसे हम लोग लिख सकते हैं b square minus two a का स्क्वायर इक्वल्स जीरो।
आगे लिख सकते हैं x square minus four a x minus, अब देखिए ये a square minus b square के फॉर्मूले पे ब्रेक होगा, तो यहाँ से लिख सकते हैं हम लोग minus of b plus two a into b minus two a equals zero. अब देखिए यहाँ से हमारा आगे का क्या काम है, तो हमें इस दोनों टर्म से यानी कि b plus two a and b minus two a की हेल्प से जो मिडिल टर्म है minus of four a x, इसमें एक्स का जो कॉफिशिएंट है हमारा ए वाला टर्म, इसे जनरेट करना है, है ना। तो कैसे जनरेट करेंगे चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे हमारा टर्म है b plus two a and b minus two a. अब देखिए अगर इस टर्म को हम लोग सब्ट्रैक्ट करते हैं तो हमें क्या मिलेगा, b plus two a minus of b plus two a, b and b cancel out हो जाएगा, तो यहाँ से हमें मिल जाएगा फोर ए, यानी कि यहाँ पे जो एक्स का कॉफिशिएंट वाला टर्म है हमारा वो मिल चुका है, है ना। तो देखिए यहाँ से आगे लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर माइनस, देखिए फोर ए के प्लेस पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, b plus two a minus of b minus two a, क्योंकि इसी के हेल्प से हमने फोर ए लाया था। तो लिख देते हैं b plus two a minus of b minus two a into यहाँ पे एक्स है minus b plus two a into b minus two a equals zero. तो इसे आगे लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर माइनस, देखिए माइनस इस टर्म में मल्टीप्लाई होगा तो क्या मिल जाएगा हमें, b plus two a and x भी इसमें मल्टीप्लाई होगा तो into x, minus into minus plus b minus two a into x minus of b plus two a into b minus two a equals zero. अब देखिए यहाँ पे इस दोनों टर्म में एक्स कॉमन है तो हमने कॉमन कर लिया, तो हमें ब्रैकेट के अंदर क्या मिल जाएगा यहाँ पे x minus of b plus two a. And देखिए इस दोनों टर्म में क्या कॉमन है, b minus two a into x and minus of b plus two a into b minus two a में, तो यहाँ पे बी माइनस टू ए हमारा कॉमन है तो इसे हम लोग कॉमन कर लेते हैं। तो ब्रैकेट के अंदर हमें मिल जाएगा x minus of b plus two a equals zero इधर। अब देखिए यहाँ पे कॉमन टर्म क्या है, तो यहाँ पे हमारा कॉमन टर्म है x minus of b plus two a, तो इसे हमने कॉमन कर लिया, तो यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर हमें क्या मिलेगा x plus b minus two a, ये वाला टर्म इक्वल्स ज़ीरो। अब दोनों टर्म को हम लोग जीरो से इक्वेट करेंगे ताकि हमें एक्स की वैल्यू मिल सके। तो लिख सकते हैं x minus of b plus two a equals zero, और यहाँ से लिख सकते हैं x plus of b minus two a equals zero. अब देखिए यहाँ से हमें एक्स का क्या वैल्यू मिल जाएगा, तो एक्स इक्वल्स हमें मिल जाएगा b plus two a और यहाँ से हमें x equals क्या मिल जाएगा, तो अगर इस टर्म को जीरो के इधर लाएंगे तो यहाँ पे माइनस आ जाएगा बी माइनस टू ए, जिसे कि हम लोग सॉल्व करके लिख सकते हैं आगे। देखिए माइनस से जब बी मल्टीप्लाई होगा तो माइनस बी होगा एंड माइनस से जब माइनस टू ए मल्टीप्लाई होगा तो प्लस टू ए होगा, तो इसे लिख सकते हैं टू ए प्लस, सॉरी यहाँ पे हो जाएगा ये टू ए माइनस बी। तो ये हमारा आंसर रहा। तो चलिए अब हम लोग सॉल्व करते हैं Question number 48 को। तो देखिए इसे लिख सकते हैं हम लोग फोर एक्स स्क्वायर एंड यहाँ पे माइनस टू को हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे ए स्क्वायर से, तो ये हो जाएगा माइनस टू ए स्क्वायर। लेकिन देखिए यहाँ पे एक्स भी मल्टीप्लाई है तो यहाँ पे एक्स पे आएगा। अगेन हम लोग माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे बी स्क्वायर को, तो यहाँ पे हो जाएगा minus two b square and इसमें एक्स भी मल्टीप्लाइड है, plus a square b square equals zero. अब देखिए four x square and minus two a square x में क्या कॉमन है, तो यहाँ पे कॉमन है टू एक्स, हमने कॉमन कर लिया, तो यहाँ पे बच जाएगा टू एक्स एंड यहाँ पे बच जाएगा माइनस ऑफ ए स्क्वायर। अब देखिए minus two b square x plus a square b square में क्या कॉमन है, तो देखिए इसमें सिर्फ कॉमन है हमारा बी स्क्वायर। तो अगर यहाँ पे हम लोग कॉमन कर लें माइनस ऑफ बी स्क्वायर को, तो यहाँ पे क्या मिलेगा हमें, तो यहाँ पे हमें मिल जाएगा टू एक्स एंड यहाँ पे मिल जाएगा हमें minus of a square equals zero. अब देखिए हमारा कॉमन टर्म क्या है, two x minus a square, तो यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर हमें मिल जाएगा two x minus b square equals zero. दोनों टर्म को हम लोग इक्वेट करेंगे जीरो से ताकि हमें एक्स के वैल्यूज़ मिल सकें। तो यहाँ से लिख सकते हैं two x equals a square और यहाँ से लिख सकते हैं two x equals b square, और यहाँ से देखिए हमें एक्स इक्वल्स क्या मिल जाएगा ए स्क्वायर बाई टू और यहाँ से मिल जाएगा x equals b square by two. तो ये हमारा Question number 48 solve हो गया। तो चलिए अब हम लोग सॉल्व करते हैं Question number 49 को। तो देखिए Question number 49 को हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे twelve a b x square. अब देखिए माइनस साइन से आप अंदर यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लीजिए तो आपको मिल जाएगा minus nine a square and यहाँ पे एक्स मल्टीप्लाइड है तो इसमें एक्स भी आ जाएगा and minus into minus eight b square जो कि प्लस एट बी स्क्वायर हो जाएगा इंटू यहाँ पे x minus of six a b equals zero. अब देखिए twelve a b x square and minus nine a square x में क्या कॉमन मिलेगा, तो यहाँ पे हमें कॉमन मिल जाएगा थ्री ए एक्स। तो देखिए ब्रैकेट में यहाँ पे हमारे पास बच जाएगा four b x minus Three a plus eight b square x and minus six a b में क्या कॉमन हो जाएगा, तो यहाँ पे कॉमन हो जाएगा हमारा टू बी। तो यहाँ पे हमें अगेन मिल जाएगा four b x minus of three a equals zero. अब देखिए जो कॉमन टर्म है उसे हम लोग लिख लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा कॉमन टर्म है four b x minus three a, इसे हमने कॉमन कर लिया। तो ब्रैकेट के अंदर हमें क्या मिल जाएगा, three a x plus two b equals zero. अब दोनों ही टर्म को हम लोग जीरो से इक्वेट कर देंगे एक्स के वैल्यू को फाइंड करने के लिए। तो लिख सकते हैं और three a x plus two b equals zero. अब देखिए यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं four b x equals three a और यहाँ से लिख सकते हैं three a x equals minus two b. यहाँ से हमें एक्स इक्वल्स मिल जाएगा three a by four b और यहाँ से हमें एक्स इक्वल्स मिल जाएगा minus of two b by three a, जिसे आप चाहें तो अरेंज करके लिख सकते हैं three by four into a by b और यहाँ से लिख सकते हैं x equals minus two by three into b by a. तो ये हमारा Question नंबर 49 भी सॉल्व हो गया। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं Question नंबर 50 को। तो देखिए यहाँ पे बस हमें टर्म्स को कॉमन करना है। तो देखिए a square b square x square plus b square x में क्या कॉमन होगा, तो यहाँ पे कॉमन हो जाएगा बी स्क्वायर एक्स। तो देखिए अगर हम लोग a square b square x square से बी स्क्वायर एक्स कॉमन कर लेते हैं तो यहाँ पे बच जाएगा ए स्क्वायर एक्स प्लस यहाँ पे बच जाएगा हमारा वन। एंड अगर हम लोग, अ, minus a square x minus one से माइनस वन को कॉमन कर लें तो यहाँ पे मिल जाएगा हमें a square x plus one equals zero. अब देखिए यहाँ पे हमारा कॉमन टर्म है a square x plus one, तो इसे हमने कॉमन कर लिया। तो ब्रैकेट के अंदर हमारा क्या बच जाएगा, b square x minus one equals zero. अब दोनों टर्म को हम लोग जीरो से इक्वेट कर देंगे, a square x plus one equals zero और b square x minus one equals zero. अब देखिए यहाँ से हमें मिल जाएगा a square x equals minus one और यहाँ से हमें मिल जाएगा b square x equals one. देखिए यहाँ से मिल जाएगा x equals minus one by a square और यहाँ से मिल जाएगा x equals one by b square. तो ये हमारा Question नंबर 50 भी सॉल्व हो गया। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं Question नंबर 51 को। तो देखिए इस क्वेश्चन में जो हमारा कांस्टेंट टर्म है ये एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। तो हम लोग मिडिल टर्म फैक्टराइजेशन के हेल्प से पहले इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के फैक्टर्स लिख लेंगे और इस कांस्टेंट टर्म को इसके फैक्टर के टर्म में रिप्रेजेंट कर देंगे।
तो चलिए इसे हम लोग रफ में कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमारा कांस्टेंट टर्म है two a square plus five a b plus two b square. अब देखिए यहाँ पे हमें मिडिल टर्म को ब्रेक करके लाना है, product of first and last term, यानी कि two a square into two b square, जो कि हो जाएगा four a square b square. तो हम लोग कैसे ब्रेक कर सकते हैं इसे? तो देखिए यहाँ पे लिख सकते हैं two a square plus five a b को हम लोग लिख सकते हैं four a b plus a b and plus ये टू बी स्क्वायर। देखिए अगर आप four a b plus a b add करेंगे तो आपको फाइव ए बी मिलेगा, एंड अगर आप four a b into a b करेंगे तो आपको four a square b square मिलेगा। अब देखिए इस दोनों टर्म में क्या कॉमन है, तो इस दोनों टर्म में कॉमन है टू ए, तो कॉमन कर लेते हैं टू ए, यहाँ पे बच जाएगा ए प्लस यहाँ पे बच जाएगा टू बी। एंड देखिए a b plus two b square में क्या कॉमन है, तो यहाँ पे कॉमन है हमारा बी, तो यहाँ पे बच जाएगा हमारे पास ए प्लस टू बी। तो हमें फैक्टर्स क्या क्या मिल जाएंगे, a plus two b and two a plus b, है ना। तो देखिए अब इस कांस्टेंट टर्म के प्लेस पे हम लोग लिख सकते हैं a plus two b and two a plus b. तो चलिए इसे आगे सॉल्व करते हैं। तो इसे लिख सकते हैं हम लोग nine x square minus of nine a plus b into x plus इस पूरे टर्म के प्लेस पे हम लोग लिख देंगे a plus two b into two a plus b equals zero. अब देखिए आगे हमें क्या करना है। तो देखिए आगे हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे nine x square and minus nine को लिख सकते हैं three into three a plus b into x plus a plus two b into two a plus b equals zero. यहाँ पे मैंने ऐसा क्यों लिखा, इससे हमें बेनिफिट मिलेगा, अभी पता चल जाएगा आपको। अब देखिए इसे आगे लिख सकते हैं हम लोग nine x square minus of three, and अगर इस थ्री को यहाँ पे अंदर मल्टीप्लाई कर दें तो हमें मिल जाएगा three a plus three b into x plus यहाँ पे है a plus twice of b into twice of a plus b equal zero. अब देखिए हमारा अगला काम क्या है, तो अगला काम है हमारा इस कांस्टेंट टर्म के हेल्प से यहाँ पे जो मिडिल टर्म है इसके कोफिशिएंट वाला टर्म जनरेट करना, यानी कि हमें यहाँ पे जो टर्म लाना है वो three a plus three b लाना है, है ना। या फिर अगर minus of nine into a plus b आ जाए तो भी ठीक है, जो हमें टर्म मिले, यानी कि ये टर्म ए प्लस बी के टर्म में होना ही चाहिए। तो इसे कैसे ब्रेक कर सकते हैं, तो ये हिंट हमें कहाँ से मिलता है, यहाँ से जो कांस्टेंट टर्म है इसे या तो ऐड करेंगे या तो सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो चलिए पहले ऐड करके देख लेते हैं। तो हमारा टर्म है a plus two b and two a plus b. चलिए ऐड करके देखते हैं कि क्या होता है। तो अगर इन दोनों टर्म्स को हम लोग ऐड कर देते हैं देते हैं तो हमें क्या मिलेगा, a plus two b plus two a plus b. देखिए ए प्लस टू ए हमें मिल जाएगा three a and two b plus b हमें मिल जाएगा थ्री बी, है ना। अब देखिए यहाँ पे three a plus three b है तो इस प्लेस पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, a plus two b plus of two a plus b, क्योंकि इसी टर्म को सॉल्व करके हमने ये लाया है। तो इसे आगे सॉल्व करते हैं। तो लिख सकते हैं यहाँ से nine x square minus three यहाँ पे हमने रहने दिया है ना, एंड यहाँ पे देखिए three a plus three b के प्लेस पे हम लोग लिख रहे हैं a plus two b plus of two a plus b into x plus यहाँ पे a plus two b into two a plus b equals zero. अब इसे आगे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे से हमें मिलेगा नाइन एक्स स्क्वायर। अब देखिए यहाँ पे अगर हम लोग माइनस थ्री इस टर्म में मल्टीप्लाई करते हैं, है ना, तो यहाँ पे क्या मिलेगा हमें minus of three into a plus two b into x, and अगर इस टर्म में मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे हमें क्या मिल जाएगा minus of three into two a plus b into x, and यहाँ पे हमारा टर्म बचा हुआ है a plus twice b into twice a plus b equals zero. अब देखिए इस दोनों टर्म में क्या कॉमन है, तो इस दोनों टर्म में कॉमन है थ्री एक्स, तो थ्री एक्स हमने कॉमन कर लिया, तो यहाँ पे हमारा बच जाएगा थ्री एक्स, एंड यहाँ पे देखिए हमारा क्या बच जाएगा, तो यहाँ पे बच जाएगा minus of a plus two b. अब देखिए इस दोनों टर्म में हम लोग क्या कॉमन कर लेंगे, तो देखिए यहाँ पे हम लोग कॉमन कर लेंगे minus of three two a plus b को, तो हमें ब्रैकेट के अंदर मिल जाएगा, सॉरी यहाँ पे हम लोग सिर्फ कॉमन करेंगे टू ए प्लस बी को ताकि हमारा टर्म सेम आए, और यही कॉमन भी होगा, है ना। यहाँ पे मैंने मिस्टेक से थ्री लिख दिया। यहाँ पे हम लोग कॉमन करेंगे minus of two a plus b, तो यहाँ पे देखिए क्या बच जाएगा, थ्री एक्स माइनस ऑफ यहाँ पे बच जाएगा हमारे पास a plus two b equals zero. क्योंकि, क्योंकि देखिए अगर आप minus of two a plus b से थ्री एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको अगेन ये वाला टर्म मिल जाएगा, है ना। एंड अगर आप minus of two a plus b को मल्टीप्लाई करेंगे minus of a plus two b से तो आपको ये वाला टर्म मिल जाएगा, है ना। अब देखिए यहाँ पे हमारा कॉमन टर्म क्या है, तो यहाँ पे हमारा कॉमन टर्म है Three x minus of a plus two b, तो इसे हमने कॉमन कर लिया, तो ब्रैकेट के अंदर हमें क्या मिल जाएगा, three x minus of two a plus b equals zero. अब दोनों टर्म को हम लोग जीरो से इक्वेट करेंगे तो लिख सकते हैं three x minus of a plus two b equals zero और three x minus of two a plus b equals zero. अब देखिए यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं three x equals a plus twice of b और यहाँ से लिख सकते हैं three x equals twice of a plus b. तो देखिए यहाँ से हमें मिल जाएगा x equals a plus twice of b by three और यहाँ से मिल जाएगा x equals twice of a plus b by three. तो ये हमारा Question number 51 भी सॉल्व हो गया। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं Question number 52 को। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे जो हमारा Quadratic Equation दिया हुआ है ये स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है, तो हमें इसे स्टैंडर्ड फॉर्म में रिप्रेजेंट करना होगा पहले। एंड, uh, देखिए यहाँ पे कुछ, uh, वैल्यू दिया हुआ है जो पहले से डिफाइंड है कि x यहाँ पे जीरो नहीं होगा और x minus one नहीं होगा, तो इसका कोई यूज यहाँ पे है नहीं, लेकिन समझ लीजिए अगर यहाँ पे x zero हो जाएगा तो सिक्सटीन बाई जीरो क्या हो जाएगा, नॉट डिफाइंड। एंड अगेन अगर आप, अ, यहाँ पे माइनस वन पुट कर देंगे x का वैल्यू तो देखिए fifteen by one minus one यानी कि ये फिर से जीरो हो जाएगा and fifteen by zero which is not defined. तो ये हम ऑलरेडी मेंशन कर दिया है कि ये वैल्यूज़ नहीं होगा, है ना। तो चलिए देखते हैं कि इसे हम लोग आगे सॉल्व कैसे कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ से पे सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, तो एलसीएम लेके इस टर्म को सॉल्व करने का कोशिश करते हैं। तो देखिए यहाँ पे कुछ नहीं है तो कितना लिख सकते हैं हम लोग, वन। तो x एंड वन का एलसीएम क्या हो जाएगा, x। अब x से x को डिवाइड करेंगे वन, वन से सिक्सटीन को मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटीन, ये तो आता होगा आपको। वन से x को डिवाइड करेंगे तो x एंड x को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो minus x equals fifteen by x plus one. अब देखिए यहाँ पे हम लोग क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लेंगे तो लिख सकते हैं सिक्सटीन माइनस एक्स इंटू हो जाएगा x plus one equals fifteen into x which is fifteen x. इसे सॉल्व करते हैं तो सिक्सटीन इंटू एक्स जो कि हमें देगा sixteen x and sixteen into one, तो यहाँ पे मिल जाएगा sixteen minus x into x minus x square and minus x into one minus x equals fifteen x. अब देखिए यहाँ पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, सिक्सटीन एक्स में से एक्स जाएगा तो क्या बचेगा यहाँ पे फिफ्टीन एक्स प्लस यहाँ पे हमारा सिक्सटीन, यहाँ पे है minus x square equals fifteen x. अब देखिए fifteen x and fifteen x cancel out, तो यहाँ पे क्या बच रहा है, तो देखिए यहाँ पे बच रहा है sixteen minus of x square equals zero.
अब देखिए यहाँ पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, तो इसे लिख सकते हैं four square minus x square equals zero. अब देखिए ये a square minus b square के फॉर्मूले पे ब्रेक हो जाएगा, तो यहाँ से लिख सकते हैं four plus x into four minus x equals zero. अब दोनों टर्म को हम लोग जीरो से इक्वेट करेंगे तो लिख सकते हैं four plus x equals zero और यहाँ से लिख सकते हैं four minus x equals zero. तो देखिए यहाँ से हमें एक्स का वैल्यू मिल जाएगा माइनस फोर और यहाँ से हमारा एक्स का वैल्यू क्या मिल जाएगा, तो देखिए यहाँ पे हमारा एक्स का वैल्यू मिल जाएगा फोर। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर 52 सॉल्व हो गया। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 53 को। तो देखिए यहाँ पे जो Quadratic Equation हमें दिया हुआ है ये स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है, तो सबसे पहले हमें इस Quadratic Equation को स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है। तो इसे कैसे लिखेंगे, तो इसे हम लोग एलसीएम लेके पहले सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पे थ्री के नीचे कुछ नहीं है तो हम वन डाल सकते हैं। एक्स एंड वन का एलसीएम क्या हो जाएगा, एक्स, एक्स एक्स को डिवाइड दीजिए one, one into four four, one से एक्स को डिवाइड दीजिए तो एक्स एंड एक्स को माइनस थ्री से मल्टीप्लाई कीजिए तो माइनस थ्री एक्स इक्वल्स लिख सकते हैं five by two x plus three. अब यहाँ पे हम लोग क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लेंगे तो लिख सकते हैं four minus three x into two x plus three equals five into x which is five x. Four से टू एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा एट एक्स, फोर को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा twelve, minus three x into two x which is minus six x square and minus three x into three which is minus nine x equals five x. अब देखिए यहाँ पे eight x and minus nine x इसे हम लोग सॉल्व करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, माइनस एक्स प्लस ये रहा ट्वेल्व, यहाँ पे रहा minus six x square and अगर फाइव एक्स को इधर लेते आए तो ये बन जाएगा माइनस फाइव एक्स इक्वल्स यहाँ पे लिख सकते हैं जीरो। अब देखिए, अ, इसे अरेंज कर लेते हैं तो यहाँ पे लिख सकते हैं minus six x square minus x and minus five x क्या हो जाएगा माइनस सिक्स एक्स प्लस यहाँ पे हमारा ट्वेल्व इक्वल्स जीरो। अब देखिए अगर यहाँ पे हम लोग माइनस सिक्स को कॉमन कर लें तो यहाँ पे क्या बच जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस यहाँ पे क्या बच जाएगा, सॉरी यहाँ पे प्लस एक्स बच जाएगा एंड यहाँ पे बच जाएगा माइनस टू इक्वल्स जीरो, है ना। अब देखिए अगर इक्वेशन के दोनों तरफ हम लोग माइनस सिक्स से डिवाइड कर दें तो यहाँ पे माइनस सिक्स एलिमिनेट हो जाएगा एंड हमें क्या मिल जाएगा x square plus x minus two equals zero. अब देखिए यहाँ पे हमें मिडिल टर्म को ब्रेक करना है ना, यहाँ पे ये एक Quadratic Equation है एंड हमें product of first and last term लाना है, यानी कि एक्स को ब्रेक करके हमें लाना है minus of two x square. तो कैसे ला सकते हैं, देखिए इसे लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर प्लस एक्स को हम लोग क्या लिख सकते हैं two x minus of x minus two, क्योंकि two x minus x x देगा and two x into minus x करेंगे तो माइनस टू एक्स स्क्वायर मिल जाएगा इक्वल्स जीरो। अब देखिए x square plus two x से क्या कॉमन कर सकते हैं हम लोग, तो एक्स, तो यहाँ से हमने कॉमन कर लिया एक्स, तो यहाँ पे बच जाएगा x plus two and minus x minus two से हम लोग माइनस वन को कॉमन कर लेते हैं तो यहाँ पे बच जाएगा x plus two equals zero.
अब देखिए यहाँ पे हमारा कॉमन टर्म है x plus two, तो ब्रैकेट के अंदर हमें मिल जाएगा x माइनस वन कॉमन करने के बाद इक्वल्स जीरो। अब दोनों टर्म को हम लोग जीरो से इक्वेट करेंगे तो लिख सकते हैं x plus two equals zero और लिख सकते हैं x minus one equals zero. तो यहाँ से देखिए हमें क्या मिल जाएगा, x इक्वल्स माइनस टू और यहाँ से मिल जाएगा x इक्वल्स वन। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर 53 भी सॉल्व हो गया। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 54 को। तो देखिए यहाँ पे जो Quadratic Equation हमें दिया हुआ है ये स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है। तो सबसे पहले हम लोग इस इक्वेशन को सॉल्व करके इसे स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखेंगे। एंड देखिए यहाँ पे मेंशन है कि x not equals minus one रहेगा एंड वन बाई थ्री रहेगा, यानी कि x का वैल्यू यहाँ पे माइनस वन और वन बाई थ्री नहीं होगा, क्योंकि x का वैल्यू अगर minus one and one by three होगा तो ये नॉट डिफाइंड हो जाएगा। आप पुट करके देख सकते हो, है ना। तो चलिए इसे हम लोग आगे सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पे x plus one and two का एलसीएम क्या आ जाएगा, x plus one into two. अब देखिए इसे हम लोग सॉल्व करते हैं। अगर x प्लस वन से इस टर्म को डिवाइड करेंगे तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा एंड टू इंटू थ्री क्या मिल जाएगा हमें, सिक्स। अब अगर हम लोग टू से डिवाइड करते हैं इस पूरे टर्म को तो यहाँ पे टू कैंसिल आउट हो जाएगा एंड यहाँ पे हमें क्या मिल जाएगा, minus of x plus one, क्योंकि वन से अगर आप x प्लस वन को मल्टीप्लाई कीजिएगा तो x प्लस वन मिलेगा ना, एंड यहाँ पे माइनस साइन है, equals two by three x minus one. अब देखिए यहाँ पे अगर इस टर्म को हम लोग सॉल्व करते हैं तो six minus x minus one by two into x करेंगे तो यहाँ पे मिलेगा two x and two into one करेंगे तो यहाँ पे हमें मिलेगा two equals two by three x minus one. अब देखिए यहाँ पे इसे सॉल्व करके लिख सकते हैं six minus one which is five minus x by two x plus two equals two by three x minus one. अब यहाँ पे हम लोग क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लेते हैं तो लिख सकते हैं five minus x into three x minus one equals two से इस टर्म को मल्टीप्लाई कर देते हैं टू एक्स प्लस टू। अब इसे हम लोग आगे सॉल्व करते हैं फाइव इंटू थ्री एक्स जो कि हो जाएगा fifteen x, five into minus one जो कि हो जाएगा minus five, minus x into three minus three x square minus x into minus one plus x equals two into two x four x and two into plus two जो कि हमें प्लस फोर मिलेगा। अब देखिए fifteen x and x add करेंगे तो यहाँ पे मिल जाएगा हमें सिक्सटीन एक्स माइनस यहाँ पे है फाइव माइनस लिख देते हैं three x square equals four x plus four. अब देखिए यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं सिक्सटीन एक्स, फोर एक्स को इधर लेते आते हैं और इसके सामने लिख देते हैं एंड यहाँ पे हम माइनस फाइव एंड फोर को इधर लाएंगे तो माइनस फोर एंड ये minus three x square equals zero. अब देखिए sixteen x minus four x जो कि हमें मिलेगा twelve x minus five and minus four which is minus nine and यहाँ पे minus three x square equals zero.
अब देखिए इसे अरेंज करके लिख देते हैं, तो लिख सकते हैं minus three x square plus twelve x minus nine equals zero. अब यहाँ से हम लोग माइनस थ्री को कॉमन ले लेते हैं, तो क्या बचेगा, एक्स स्क्वायर माइनस यहाँ पे हो जाएगा फोर एक्स एंड यहाँ पे हो जाएगा plus three equals zero. And देखिए इस पूरे टर्म को अगर हम लोग माइनस थ्री से डिवाइड कर देंगे तो यहाँ पे माइनस थ्री क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा, है ना। तो और इसे लिख सकते हैं हम लोग x square minus four x plus three equals zero. अब देखिए यहाँ पे हमें माइनस फोर एक्स को ब्रेक करके लाना है कितना, तो थ्री एक्स स्क्वायर। कैसे ला सकते हैं, चलिए देखते हैं। X square minus four x को लिख सकते हैं minus three x minus x plus ये थ्री इक्वल्स जीरो। अब देखिए x square and minus three x में एक्स कॉमन कर लेते हैं हम लोग, तो यहाँ पे बच जाएगा x minus three and minus x plus three में हम लोग माइनस वन को कॉमन कर लेते हैं, तो यहाँ पे बच जाएगा x minus three equals zero. अब यहाँ पे देखिए हमारा कॉमन टर्म है एक्स माइनस थ्री लिख लिया हमने, तो ब्रैकेट के अंदर हमें मिल जाएगा एक्स माइनस वन, यहाँ पे ये बच जाएगा इक्वल्स जीरो। अब दोनों टर्म को हम लोग इक्वेट करेंगे जीरो से, तो x minus three equals zero और लिख सकते हैं x minus one equals zero. तो देखिए यहाँ से हमें एक्स का एक वैल्यू मिल जाएगा थ्री और एक्स का दूसरा वैल्यू मिल जाएगा।